दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि हमारे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, इसके लिए आपको हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ये वाला सब्सक्राइब का बटन आपको रेड कलर में दिख रहा होगा। एक बार आपने इसको सब्सक्राइब कर लिया तो ये ऑटोमेटिकली ग्रे कलर में कन्वर्ट हो जाएगा और इसके हिसाब से आप अपनी नोटिफिकेशन को एडजस्ट कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि आखिरकार क्या कारण है जिसकी वजह से जो गोल्ड के प्राइसेस हैं वो लगातार बढ़ते जा रहे हैं। आप सभी की तरफ से मुझे बार-बार कई सारे मैसेजेस आए थे रिगार्डिंग एक वीडियो बनाने के लिए, ताकि हम एक्चुअल में जान सकें कि आखिरकार क्या कारण की वजह से गोल्ड प्राइसेस बढ़ रहे हैं। और स्पेशली कोविड नाइन्टीन के समय आपने देखा होगा जो गोल्ड की डिमांड है वो काफ़ी तेज़ी से गिर गई है, उसके बावजूद भी ये बढ़ते जा रहे हैं। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है आज का वीडियो। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं for all the PDFs and updates. और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है, StudyIQ लाया है आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको दिखाना चाहता हूं ये पर्टिकुलर चार्ट जो कि दर्शा रहा है कि इस समय इंटरनेशनल प्राइसेस कितने हैं गोल्ड के। तो ये जो प्राइस है मैं बता दूं, ये दिखा रहा है आपका वन आउंस के गोल्ड का। वन आउंस आपको पता होगा कि ये होता है अराउंड 28.3 ग्राम के आसपास, ठीक है, ये आपका वन आउंस होता है। तो इस समय इंटरनेशनल मार्केट में अगर आप इसके प्राइसेस देखिए तो 1800 डॉलर को भी क्रॉस कर चुका है, जो कि पिछले आठ साल के अपने उच्चतम स्तर पर है। तो आप क्लियरली देख सकते हो कि जो गोल्ड के प्राइसेस हैं इंटरनेशनल मार्केट में बढ़ते ही जा रहे हैं। सिर्फ इंटरनेशनल नहीं, अगर हम डोमेस्टिक की भी बात करें दोस्तों, आप लगातार न्यूज़ देखते होंगे डे बाय डे, यहाँ पर जो गोल्ड के प्राइसेस हैं हमारे डोमेस्टिक मार्केट में, उसमें भी आपको ऑल टाइम हाई पर दिखते हुए देख रहे होंगे। 49,000, 50,000 को ये ऑलरेडी क्रॉस कर चुका है। तो आइए ये पूरा टॉपिक समझते हैं। सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन में देखेंगे दोस्तों कि आप सबको पता होगा कि जितना भी गोल्ड का कंजम्पशन होता है हमारे देश के अंदर, ठीक है, वो सभी उसकी पूर्ति जो है हम इंपोर्ट से कराते हैं। मतलब जितने भी गोल्ड हैं ऑलमोस्ट वो हम बाहर से इंपोर्ट कराते हैं, क्योंकि इसका सबसे बड़ा कारण है एक तो हमारे देश के अंदर गोल्ड की माइंस आपको बहुत मतलब है ही नहीं, और है भी कहीं कहीं तो वहां पर जो फिजिबिलिटी है, क्योंकि आपको पता होना चाहिए अगर आप किसी चीज़ की माइनिंग कर रहे हो तो उसकी कॉस्ट कम आनी चाहिए। अदरवाइज क्या होगा कि अगर उसकी कॉस्ट, माइनिंग की कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा आ जाएगी उसको निकालने की, तो उसका कुछ वर्थ नहीं रहेगा उस पर्टिकुलर मेटल का, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे देश के अंदर प्रॉब्लम यह है कि हम इसको माइनिंग नहीं कर सकते, तो ज़्यादातर जितनी भी चीज़ें हैं हम इंपोर्ट कराते हैं। इवन जो रिसाइकलिंग की बात होती है वो भी काफ़ी ज़्यादा कम है हमारे देश के अंदर। तो लगभग सभी चीज़ इंपोर्ट कराया जाता है, तो हम इंपोर्ट डिपेंडेंट हो गए। लेकिन क्या हुआ है दो हज़ार बीस में अगर आप देखिए अप्रैल और मई के महीने में जब हम फुल लॉकडाउन में चले गए थे तो यहाँ पर जो GOLD का इंपोर्ट है वो 99% गिर गया था। आप जस्ट इमेजिन करके देखिए, मतलब कि हमने GOLD मंगाया ही नहीं, क्योंकि एक तरह से ये पूरा शटडाउन में हम चले गए थे और ब्लॉक कर दिया गया था। इनफैक्ट यहाँ पर सिर्फ भारत नहीं, पूरे विश्व के अंदर अगर आप देखिए जो दो सबसे बड़े बायर्स हैं गोल्ड बार्स के, कॉइन्स के, ज्वेलरी के, वो है आपका चाइना और भारत। ठीक है, चाइना और इंडिया, इन दोनों जगह अगर आप देखिए जो डिमांड है गोल्ड बार्स की, कॉइन्स की, ज्वेलरी की, ये बहुत तेजी से प्लंज हुई है, काफी तेजी से गिरी है कोरोना वायरस की वजह से। और आपको पता ही होगा दोस्तों कि इकोनॉमिक्स में हम क्या कहते हैं कि जब भी किसी चीज का यहाँ पर डिमांड कम होता है तो एक तरह से उसकी जो प्राइस होगी वो क्या होगी, वो भी तो कम होनी चाहिए। लेकिन GOLD के केस में हम उल्टा केस क्यों देख रहे हैं यहाँ पर कि डिमांड इतनी तेजी से कम हुई उसके बावजूद भी यहाँ पर जो प्राइसेस हैं वो लगातार क्यों बढ़ते जा रहे हैं, वो मैं आज आपसे डिस्कस करूंगा। सबसे पहले आपको समझना है कि ये जो प्राइस है वो डिसाइड कैसे होते हैं। ठीक है, तो अगर आप भारत का एग्जाम्पल लीजिए तो यहां पर 10 बड़े और इन्फ्लुएंशियल ज्वेलर्स का एक समूह है, एसोसिएशन है, जिसको कहा जाता है Indian bullion and jewellers association. इसको पता रखिएगा IBJA। मैं बता दूं इसको फॉर्म किया गया था 1990 में। जी हाँ, ये अभी रिसेंटली इसका 100 साल भी सेलिब्रेट किया गया था। तो 1919 में इसके, ये स्टैब्लिश किया गया और आज तक यहां पर जो प्राइसेस हैं, डेली प्राइसेस हैं GOLD के, वो इन्हीं के द्वारा बताए जाते हैं। जब डेली मार्केट खुलता है तो यहां पर इन्हीं के द्वारा प्राइस बताया जाता है कि आज प्राइस कितना होगा। और ये प्राइस किस बेसिस पर बताया जाता है, ये मेनली चार बेसिस पर बताया जाता है। एक है आपका इंटरनेशनल मार्केट में, ऑब्वियस सी बात है सबसे बड़ा कारण जो GOLD का गिरना और बढ़ने का है वो है आपका इंटरनेशनल प्राइसेस, बाहर कितना प्राइस है GOLD का। फिर आता है आपका डॉलर रूपी एक्सचेंज कितना है इस समय, उसके हिसाब से हमारे देश के अंदर डिसाइड होगा कि कितना यहां पर GOLD के प्राइस हैं। फिर आपका सरकार टैक्स कितना लगाती है और जो ज्वेलर्स होते हैं उनका प्रॉफिट मार्जिन कितना होगा। इन चार कारणों की वजह से यहां पर जो GOLD के प्राइसेस हैं वो डिसाइड किए जाते हैं और पूरे देश भर में जो भी यहां पर IBJA बोलता है उसके हिसाब से ही चला जाता है। इनफैक्ट अगर आप इनके वेबसाइट पर भी जाएंगे तो आप क्लियरली देख पाओगे कि इस समय GOLD के प्राइसेस क्या चल रहे हैं। आप क्लियरली देख सकते हैं कि 24 कैरेट GOLD हो गया, 22 कैरेट GOLD हो गया और अलग-अलग यहाँ पर उसके हिसाब से GOLD के प्राइसेस यहाँ पर बताए जाते हैं। तो एक तरह से आप यूं समझो, जैसे कि हम ज़्यादातर क्या सोचते थे कि जो ऑयल के प्राइसेस हैं ये इंटरनेशनल मार्केट के ऊपर काफ़ी ज़्यादा डिपेंडेंट करते हैं। हमने पिछले कुछ टाइम में देखा कि ऑयल के प्राइसेस बाहर यहाँ पर गिर रहे थे, लेकिन हमारे देश के अंदर जो पेट्रोल डीजल के प्राइसेस क्यों नहीं गिर रहे थे, क्योंकि यहाँ पर सरकार ने काफ़ी ज़्यादा टैक्स लगा दिया था। लेकिन उसके बावजूद भी यहां पर जो GOLD के प्राइसेस हैं ये भी काफी हद तक इंटरनेशनल मार्केट पर डिपेंड करते हैं। और मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि जो इंटरनेशनल मार्केट में GOLD के प्राइसेस हैं वो लगातार बढ़ते जा रहे हैं। तो अब हमें यहां पर कारण जानना पड़ेगा कि आखिरकार इंटरनेशनली यहां पर GOLD के प्राइसेस क्यों ऊपर जा रहे हैं। तब आपको यहां पर डोमेस्टिक के GOLD के प्राइसेस का जो इंक्रीज है वो भी आपको समझ में आ जाएगा। तो मैं बता दूं कि इंटरनेशनली यूजुअली क्या होता है, आप देखोगे कि जब भी रिसेशन आता है, जब भी कोई बड़ा इकोनॉमिक फाइनेंशियल क्राइसिस आता है, उस समय जो इन्वेस्टर्स होते हैं वो अपना पैसा क्या करते हैं, सेफ हेवन में लगाते हैं, जैसे कि डॉलर्स खरीद लिया। और यहाँ पर GOLD एक सबसे बड़ा सेफ हेवन माना जाता है। तो यहाँ पर क्या किया है बाहर के इंटरनेशनल मार्केट में जो इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने इस पर्टिकुलर ट्रबल टाइम्स में सेफ हेवन के अंदर, दैट इज GOLD के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट किया है। इनफैक्ट मैं बता दूं यूएस के अंदर न्यूयॉर्क और उसके आसपास के एरियाज में जो लॉकर्स होते हैं, वॉल्ट्स होते हैं, वहां पर पिछले 1993 का ऑलमोस्ट रिकॉर्ड टूट रहा है। 700 मैट्रिक टन्स ऑफ GOLD यहां पर मंगाया गया है खुद यूएसए के अंदर। तो आप सोच के देखिए, इतना अचानक से अगर GOLD के डिमांड बढ़ेगी उधर वेस्टर्न कंट्रीज में, ध्यान रखिएगा मैं यहां पर इंडिया और चाइना की बात नहीं कर रहा हूं, क्योंकि इंडिया और चाइना का मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि डिमांड गिरा है, लेकिन वेस्टर्न और यूरोपियन देशों में अचानक से डिमांड बढ़ते हुए दिख रहा है। तो क्या हुआ है कि जितना यहां पर कोलैप्स हुआ है फिजिकल मेटल के डिमांड में चाइना और इंडिया में, उसकी काफी हद तक भरपाई जो है वो वेस्टर्न इन्वेस्टर्स ने कर दी है। मतलब कि वेस्टर्न जो यूएस है, जो यूरोपियन यूनियन है, उन सभी देशों ने यहां पर GOLD में काफी ज्यादा इन्वेस्ट करना स्टार्ट कर दिया है, जिसकी वजह से यहां पर जो इंटरनेशनली GOLD के प्राइसेस हैं वो लगातार आपको ऑल टाइम हाई पर जाते हुए दिख रहेंगे। इस यही सिर्फ यही नहीं दोस्तों, यहां पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। अगर आप में से कई लोग शेयर मार्केट से जुड़े होंगे, मैंने भी अपने एक वीडियो में कहीं ना कहीं बताया था इसके बारे में, that is exchange traded fund. तो यूजुअली क्या होता है कि भारत और चाइना के अंदर क्या होता है कि हम फिजिकल GOLD में इन्वेस्ट करते हैं, लेकिन यूएस और यूरोप जैसे देश वो लोग क्या करते हैं कि अपना इन्वेस्टमेंट जो है ईटीएफ के अंदर लगाते हैं। ईटीएफ बेसिकली शॉर्ट में मैं आपको बताऊं तो यहां पर डेफिनेशंस वगैरह मैंने लिख दिया है, लेकिन आप इसको यूं समझिए, जिस तरह से आप स्टॉक मार्केट के अंदर जैसे कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज हो गया, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज हो गया, वहां पर जाकर आप कंपनीज के शेयर खरीदते हो, कुछ इसी तरह से आप ये भी खरीद सकते हो। आपको मतलब जो फिजिकल फॉर्म में खरीदने की जरूरत नहीं है। तो यहां पर क्या होगा कि उसका भी GOLD का ईटीएफ अगर आप खरीद लोगे तो GOLD के प्राइसेस में जिस तरह से उतार चढ़ाव आएगा, उसी प्रकार से जो GOLD ईटीएफ हो गया उसके प्राइसेस में भी उतार चढ़ाव आएगा। ठीक है, एक्सचेंज ट्रेडेड फंड इसको कहा जाता है। इसमें आपको कई तरह के मिल जाएंगे, जैसे म्यूचुअल फंड हो गया, वो लोग कई तरह के स्टॉक्स में यहां पर इन्वेस्ट करते हैं। तो ये क्या होता है कि ये एक बास्केट ऑफ कमोडिटीज होती है। जैसे कि आपने निफ्टी के बारे में सुना होगा, निफ्टी क्या है? निफ्टी एक बास्केट ऑफ स्टॉक है जहां पर जो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के 50 स्टॉक्स को यहां पर लिया जाता है। तो 50 स्टॉक का यहां पर कितना वैल्यू है उसके हिसाब से निफ्टी का प्राइस डिसाइड होता है। सेम यही चीज यहां पर भी जो GOLD का प्राइस होगा उसी के हिसाब से जो GOLD ईटीएफ का प्राइस है वो डिसाइड किया जाएगा। तो मतलब अगर आप GOLD ईटीएफ में इन्वेस्ट कर रहे हो पैसा तो आप फिजिकल फॉर्म में नहीं खरीद रहे हो, आप इसको एक शेयर के फॉर्म में खरीद रहे हो। ठीक है, इसी को ईटीएफ कहते हैं। तो रिसेंटली क्या देखा गया है कि जो यूएस और यूरोप में जो इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने अपना काफी बड़ा पैसा जो है GOLD ईटीएफ में लगा दिया है। एक तरह से मैं कहूं तो 2009 के समय जो ग्लोबल फाइनेंशियल क्राइसिस आया था, कुछ उसी तरह का सिनेरियो कोविड नाइनटीन के टाइम्स भी देखने को मिल रहा है। मैं आपको एक बहुत ही अच्छे ग्राफ के थ्रू दिखाता हूं। ये ब्लूमबर्ग का जो ग्राफ है आप देख सकते हो, ये जो ब्लैक कलर वाला कर्व है ये आपका दिखा रहा है consumer demand in China and India. तो ये ब्लैक कलर वाला आप कर्व देखिए, पिछले आप तीन चार महीने का देखिए तो अचानक से इसमें गिरावट आई है। आप ब्लैक कलर वाला कर्व देख सकते हैं कि जो डिमांड है GOLD की वो बहुत तेजी से कम हुई है। लेकिन दूसरी तरफ ये जो पिंक कलर वाला कर्व है जो कि GOLD ईटीएफ को दिखा रहा है, उसमें आप देखिए अचानक से इसमें बढ़ोतरी आई है। तो क्या हुआ है कि एक तरफ से ये डिमांड कम हो रही है, लेकिन दूसरी तरफ से जो वेस्टर्न कंट्रीज के द्वारा जो डिमांड है GOLD की वो अचानक से बढ़ गई है, जिसकी वजह से जो GOLD के प्राइसेस हैं वो आपको अचानक से काफ़ी तेजी से जाते हुए दिख रहे होंगे। और मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि जब भी इंटरनेशनल मार्केट में प्राइसेस जाएंगे तो ऑब्वियस सी बात है उसका इंपैक्ट आपको भारत में भी GOLD का प्राइसेस देखने को मिलेगा, उसका इंपैक्ट। ठीक है, अब एक लास्ट में जाने से पहले देखिए यहाँ पर कई लोग एक सवाल पूछते रहते हैं कि सर ये यहाँ से GOLD किधर जाएगा, क्या इसके GOLD की वैल्यू गिरेगी या बढ़ेगी। देखिए ये कोई ब्रोकिंग फॉर्म नहीं है, ये एक एजुकेशनल चैनल है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूं कि अभी तक पता नहीं है किसी को, क्योंकि ये बहुत ही अनसर्टेन टाइम है, कोविड नाइनटीन का टाइम है। देखिए दोनों तरफ चीजें हो सकती हैं, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया, GOLD का प्राइस बढ़ने का एक बहुत बड़ा कारण है ईटीएफ में इन्वेस्टमेंट। अगर सपोज मैं कहता हूं कि अचानक से सब कुछ ठीक हो जाता है, अचानक से अगर कोरोना वायरस का खतरा कम हो जाता है, तो लोग क्या करेंगे, अपना जो GOLD ईटीएफ में उन्होंने पैसा लगाया था उसको अचानक से वो गिराने लग जाएंगे, मतलब हटाने लग जाएंगे और, और दूसरी जगह इन्वेस्टमेंट करने लग जाएंगे, क्योंकि दूसरी जगह उनको ज़्यादा रिटर्न दिख रहा होगा। तो जब अगर ऐसा होने लग गया तो GOLD prices फर्दर नीचे जाने लग जाएंगे। लेकिन अगर सपोज मैं कहता हूं कि भारत और चाइना में ये जो डिमांड कम हुई है फिजिकल GOLD की, अगर वो अचानक से रिवाइव हो जाए, वो अचानक से बढ़ने लग जाए, तो क्या होगा, फर्दर जो GOLD के प्राइसेस हैं वो ऊपर जाने लग जाएंगे। ठीक है, तो दोनों तरफ का सिनेरियो हो सकता है, डिपेंड करता है कि कोविड नाइनटीन यहां से कौन सा जो है रास्ता वो लेता है। लेट्स सी कि इसमें आगे क्या होता है। आई होप दोस्तों आज का जो वीडियो था रिगार्डिंग GOLD प्राइसेस, यहां पर आपको काफी कुछ जानने को मिला होगा। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं तो मेरे कोर्सेज ऑलरेडी लॉन्च हो चुके हैं StudyIQ ऐप पर। यहां पर मैं बता दूं ये थाउजेंड एमसीक्यू में मैं जो Static पार्ट है इकोनॉमी का वो कराता हूं, बेसिकली जो कॉन्सेप्ट्स हैं उसको क्लियर करता हूं। मेरे डेली UPSC एमसीक्यू कोर्स भी चल रहे हैं, आप StudyIQ ऐप पर जाकर परचेज कर सकते हो। किसी भी और इंक्वायरी के लिए आप मुझसे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पर जुड़िए, यहां पर भी मैं डेली एक एमसीक्यू डालता हूं, आप स्टोरीज में जाकर प्ले कर सकते हैं। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.